ब्याख्यां 27 इस्थानांतर अब हम अपने विसरी की समाप्ति पर पहुँच गए हैं और आपकी मन में एक भाव उठ वहा होगा जो आपको बहका सकता है पर ऐसा मौका नहीं आना चाहिए समाप्ता आप सोच वहे हैं कि निश्चित ही ऐसा नहीं हो सकता कि मनोबस्रेशन की इन उजण भरी पहेयों मैंसे गुजरने के बाद मैं आपको बिल मनोबस्रेशन द्वारा चिकत्सा के बार में जिसके आधार पर ही मनोबस्रेशन कार्य किया जाता है बिना कुछ कहें बिदा कर दूए सच तो यह है कि इसके इस पहलू को छोवना संभाव भी नहीं क्यूंगि इससे व्यक्ति कुछ घटना है आपको कुछ ऐसे नए तथिक का पता बता देना जिसके ग्यान की विना आप उन रोगों को ठीक तरह नहीं समझ सकते जिन पर हम विचार कर रहे हैं मैं जानता हूँ कि आप यह आसा नहीं करते कि चिकित्सा कारे के लिए विसरेशन का प्रयोग करने की बिधी के निर्देश आपको दिये जाए आप तो मौटे दोर पर यह जानना चाहते हैं कि मनों विसरेशन चिकित्सा किन साधनों से और उपायों से की जाते हैं और यह जानना चाहते हैं कि इससे क्या सफरता मिल्फ होती है, सच मुछ यह जानने का आपको आपसे लिए, पिर भी मैं आपको यह नहीं बताओंगा, मैं चाहता हूं कि इसका पता आप स्वेम लगा है, जना सोचिये दो, आप उन अबस्ताओं से लेकर जिन से मन और रोग आ चुके हैं, इन सब में चिकित्सा करने का वास्ता कहा हैं, सबसे पहले वन सिगत्सवा, हम प्राया इसका उलेक नहीं करते हैं, क्योंकि अन्य छेतों में इस पर बहुत बल दिया जाता है, और हम इसके बारे में कुछ नई बात नहीं जानते हैं, पर यह ना समझजिए कि हम समझते हैं, चिकित्सा के नाते हम इसकी सक्ती से सुपरचित हैं, खुश भी हो हम इसे बदरने के रिए कुछ नहीं कर सकते हैं, हमारे यह भी है, इस समस्या का इस्तिर अंस हैं, जिससे हमारे प्रेत्नों के एक सीमा बन जाती है, इसके बार आम अम्रिक बच्पन के समझते हैं वे भूत कार से संबंद रखते हैं इसलिए हम उन्हें हटा नहीं सकते इसके बाद जीवन का वाय सब दुफ जिसे हमने रिधार्थता में कुंठा के अंतरगत सामिर किया है जिसे जीवन का साला प्रेम का अभाव पैदा होता है अधात गरीवी पारिवार जगवे बिवार में गलत साथ ही कर चुना प्रतिकूल सामाजिक अवस्थाय और व्यक्ति पर नातिक इसलिए तो जैसा की पहले कहा है स्वास्त मुक्त रहन से प्राप्त होगा बिसीलेशन पर निश्चित रूप से यह आरोप लगाए जाएगा कि यह नातिक को पोशव नहीं करता बहुत कम रोग्यों में यह द्वन्द ऐसा स्थाई होता है जिस पर डॉक्टर की राय से कोई प्रभाव पर सके और इन रोग्यों को वास्तों में बिसीलेशन द्वारा इराज की आरशक्ता नहीं होती जिन लोगों पर डॉक्टरों का इतना आसानी से असर पर जाता है उन कोई असंतुष्ट पत्नी जो किसी चाहर संतुष्टी प्राप करती है तब ऐसा करने के लिए किसी डॉक्टर या मनु बिसीलेशक की इजाजत की वाहर नहीं देखते हैं इस सवाल पर विचाल करते हुए लोग आमतोर से कट्णाई के सामने आविस्यक अंग को बूर जाते किस नायु वोगी में होने वारा रोग जनक द्वंद और एक ही मानसिक छेत्र में मौजूर सब विवोधी पर आवेगों में होने वारा प्रकत संगर दो भिन चीज या प्रकत संगर तो ऐसे बलों की कुस्ति है जिनमें से एक को मन के पूर्ग चेतन और चेतन भाग की सताय तक आने में सफरता हुई है जबकि वोग जनक द्वंद अचेतन सताय पर ही गिरा वहाँ इसी कारा इस द्वंद का किसी एक तरफ अमतिम फैसरा कभी नहीं होगा परस पर विवदी पर एक दूसरे के सामने नहीं आप पाते निर्णाय फैसरा तब ही हो सकता है जब पर उसी मैदान में आमने सामने आए और मेरी वाय मेरी स्थिती रादेना ही इराज का एक मात्रकार है इसके अरावा निच्चित समझे कि यदि आपका ख्यार यह है कि जीवन संबादी आचवां के विसरे में सराय और पत्व पदरसर विसरेशों की बिदी का अखन भाग है तो आप कहली बही गलत फैमी में हैं इसके विपीत हम यता संबाव उपदेशक का काम करने से बचते हैं हम यही चाहते हैं कि वो ही अपने लिये स्वैन अपने समाधान ढून ले इसके लिए हम चाहते हैं कि वो ही अपने जीवन को प्रभावित करने बारे महत्पून निश्य है जैसे जीवन कारे का चुनाओ ब्योसाय विवाय या तराक आदी जो भी निर्णा है वो सो इराज की दिनों में ना कर और इराज पूरा हो जाने के बाद ही यह कि आपने इससे बहुत बिन चीज की करतना की थी थोड़ से बहुत कम आयू वाल या बिल्कुल असहाय और सबर ही लोगों के लिए ही ऐसी सक्त पावंदिन में रहना असंभाव है इन व्यक्तियों की लिए हम चिकित सक्त और सिक्षक दोनों बन जाते हैं तब हम अपनी की जम्यदारी को अची तरह समझते हैं और आवस्यक्त साधानी से कारी करते हैं मैंने इस आरोप से की बिसलेशों वाले इलाज में इस नायू भोग्यों को मुक्त जीवन बिताने के लिए उत्सायित किया जाता है जिस उत्सुक्ता से अपनी सफाई पेस किये उसे आपको भुम्रुम में नहीं पढना चाहिए और ना यह नतीजह ही निकालना चाहिए कि हम उन्हें परमप्रागत शाले पर चलनदे के लिए यह बाद भी हमारे प्रयोजं से उतनी ही दूर인지 दूसरी बात यह कि यह सच है कि हम सुदार नहीं बऻलकि सिर्फ प्रिक्षपोट हैं प सािवार स्वार हमें असंबा। मालुम हुआ हम असाने लीविद्णं सकते हैं कि अपनी नयतिक निमावरी कहते हैं These के रहे कितनी कुर्वान ही करनी परती है उतनी की इतना समस्थ आुशन Chemistry और समझदार इस हम अपने वोगीों के न्दौन हैं सुनने से नहीं रोकते हम उन्हें यह आदत डालते हैं कि बे और सब मामरों की तरह यौन मामरों पर ही बिना किसी पूर्वा करके बिचार कर सकें और यदि इलाज की प्रभाव से स्वतंत्र होने के बार वे असानियत यौन स्वचनता और पूर्ण निब्रति के बीच सब्सक्रावे में सची बात समझना और पहचानना सीख लिया है उसे अब नयतिक्ता की खतों से रहने का बर्द प्राप्त हो गया है चाहें उसका नयतिक्ता का मानदन कुछ दच्चियों से प्रचृत मानदन से भी नहीं क्यों ना हो प्रसंगत हमें यह भी ध्यान रखना कि आम इस नायू रोग पैदा करने में इंदिये सहियम को बहुत अधिक महातुना दे बैठें इस तरह के संभोग से जो बिना किसी कटनाई के प्राप तो हो सकता है कुंठा से और तत्पस्चात कुंठा द्वारा प्रवेत राग संचे से उत्पन रोग जनक इस्तितियों म आपको कोई और चीज़ भी देखनी होगी मैं समझता हूं कि आपके अनुमान पर विचाल करते वे मैंने जो बाते कर दी उन्मेंसे एक बात से आप सही रास्ते पर आगर नहीं होगी सब मुझा किसी अचेतन चीज के आज जाने अचेतन दिशारों के चेतन दिशारों में रूपांतित हो जाने से ही हमारा कारे सफर होता है आपको ख्याल सही है बिल्कु यही इस्तिति ए अचेतन का चेतन में विस्तार करके दमन दूर किये जाते हैं लक्षो निर्मार की अवस्तान दूर की जाती हैं और रोग जनक द्वन्द के इस्तान पर हम प्रकत संगस लाया जाता है जिसमें इधर या उदर फैसर अवस्त हो रहे हम अपने वोग्यों के रिए कुछ नहीं करते हैं करते हैं कि उनमें एक यह मांसिक परिवर्तन होने लगा यह परिवर्तन उनमें जितनी अधिक मात्रा में कर दिया जाता है उतना ही अधिक लाव उन्हें पहुंचा देते हैं जहां कोई दमन या इस जैसा कोई और मांसिक प्रक्रम नहीं होता जिसे दूर करना हो वां हमारी चिकत्ता करने योग कोई भी काम नहीं होता हमारे प्रयत्नों का रक्ष अनेक सूत्रों के रूप में प्रकट किया जा सकता है जैसे अचेतन को चेतन बनाना दमनों को हटाना इसमर्ति में खाली इस्तानों को भरना ये सब समान बाते हैं पर सायद आप इस कतन से आपने इस नायू वोगी के स्वास्न रापकी कुछ और ही करतना की थी आपने सोचा था कि मनों बस्रेशों के परश्रम पूर्ण कारे के बाद वाई बिलकुरी नया आत्मी बन चाएगा और अब आपसे यह कहा जावाई के बात सिर्थ इतनी है कि उसमें जितना अचेतन थ पहले था अब कुछ कमिंग हो गई है और जितना पहले चेतन था उसमें कुछ बर्दी हो गई है असियत यह है कि साइद इस तरह के भीतरी परिवर्तन के मातों को पूरतर समझ नहीं पाते जिस इस नायू वोगी के इलाज हो जाता है वर सचमुची एक नया आदमी बन जात है यह दबी मूतार पहले की तरह ही होता है अठादवर अपने सर्वोत्तम रूप में आ जाता है वर वैसा ही बन जाता है जैसा सबसे अनुकूर परिस्तिरियों में बना होता है पर तो यह बहुत बड़ी चीज है फिर जब आपको वे सब बाते पता चलेंगी जो उसके मान कोई साल लगने वाला परिवर्तन राने के लिए करनी होगी तब अनएक मांसिक सथाहों के अंतरों का अरत आफ़क अधिक समझ में आएगा मैं जला सांक्रियां को दूर करने के लिए कोई कमजोर पहलू तरास करती है अब प्रश्णिया है कि मनोबिस्रेसा नामित्तिक चिकत्सा है या नहीं इसका उत्ता सवर नहीं है पर इससे हमें ऐसे प्रश्णों की ब्यातिता अच्छी तरह समझने का मौका मिल जाता है जहां तक इसका प्रश्ण ह कि मनोबिस्रेशं चिकत्सा का रक्ष को पतकार दूर करना नहीं ओजाती और दस्टियों से यह कहां जा सकता है कि या नामित्तिक चिकत्सा काला के पीछे की ओर चरते चरते दमन से परें, मैं सर्वी पूर्व परतियों, सरीर रचना और उनकी आपेक्षिक दीबता और उनके परिवर्धन के मार्ग में होने बारे बिपथनों तक बहुचते हैं, अब मान लीजे कि किसी रासानिक साधन से, इस मनोयंत पर असर डाला जा सकता हैं, किसी खास समय उप्रब्ध राग की मातर को बहाया घटाया जा सकता है, यह एक आवेग की ताकत छीन कर दूसरे आवेग की ताकत बहाई जा सकती है, तो यह साब डिक अर्थिकी द्रश्टी से नयमित्तिक चिकत्सा होगी, और हमारा विजरेशन उसका अनिवाय आरंब विकार होगा, जैसा कि आप जानते हैं, इस समय राग के प्रकमों पर ऐसे किसी प्रभाव का प्रश्ट नहीं है, हमारी मानसिक चिकत्सा इस संक्रा के एक और इस्थान पर हमला करती है, यह इस्थान बिलकुल वही नहीं है, जहां रोग के अभी व्यक्ति वूप जमे दिखाई देते हैं, पर फिर भी यह लक्षों से बहुत पीछे है, यह इस्थान बड़ी बिस्ष्ट परस्तितियों में हमारे काबू में आ जाता है, तो रोगी में जो कुछ अचेतन है, उसे चेतना में राने के लिए हमें क्या करना पाता है, किसी समय हमने समझाता है, यह बड़ासर काम होगा, हमें सिर्व इतना करना हुआ कि हम इस अचेतन बस्तू को परचान लें और फिर भोगी को यह बताते हैं कि यह बस्तू क्या है, पर लिए हम पहले ही समझ चुके हैं, कि वह हमारी अदू को दरस्ता थी, उसमें जो कुछ चेतन अचेतन है, उसके बारे में हमें जानकारी होना, और वह को जानकारी होना एक ही बात नहीं है, जब हम उसे नहीं बे बाते करते हैं, क करना पाथ हमें इसकी इस प्रती में वह असी चीर्गेश खोषनी पहती है जिसमें इसको दमन्सुम में अरम हुआ पहरे इस दमन को खुआना होगा और फिर सीधरी अचेतन बिचाल के स्थान पर चेतन बिचाल दाया जा सकता है इस तरह की दमन को कैसे यहां हमारे कारी की दूसी केरा अरम होती है बखंतो दमन को खोशना और फिर उस प्रतीवोद को हटाणा जो इस दमन को कायम रखता है इस प्रतीवोद न laying सो केसे प्रीज क्टता है data कला और बोगी को सी बारे में बता का पति रोद भी किसी दमन मैंसे ही पैदा होता है या तो यह उसी दमन मैंसे पैदा होता है जिसे हम दूर करने की कोशिस कर रहे थे या किसी पहले बारे दमन से पैदा होता है यह उस पति आवेश द्वारा इस्थापित किया जाता है जो पति करसी आवेश का दमन करने के लिए पैदा हुआ था इस परकार हम ठीक वही कारे कर रहे हैं जो पहले करने की कोसिस कर रहे थे हम रोगी कर निर्वचन करते हैं उसे ठीक ठीक पहचानते हैं और जानकारी देते हैं पर इस वार हम यह काम ठीक इस्तान पर कर रहे हैं पती आवेस या पती वोद अचेतन का भाग न अर्थ एक और तो एक हर घटना या क्रिया और दूसी और एक संस्तान होने के पार कटना ही पैदा होती है यह बात बढ़ी आइस्प्रष्ट है और कठिन मालूम होती है और आखे का यह उस बात को दोहराना मातर जो हमने पहले कही दी इस बात पर हम बहुत पहले पहुंच कि जब हम अपने निर्वचन कारे द्वारा पती रोद और पती आवेस को पहचान रहेंगे तब यह पती रोद दूर हो जाएगा और पती आवेस हट जाएगा ऐसा कर सकने के लिए हमारे पास कौन से नैसर गिक, नोदग, अर्था धकेलने वाले बल हैं प्रथम तो भोगी की स्वासराब कीक्षा जिससे प्रेट होकर उसने हमारे सहयोग से फिसलेश और आरम किया, दूसर उसकी बुद्धी की मदद जिसे हम अपने निर्वचन द्वारा मदद देते हैं, इसमें कुछ संदेर नहीं कि वोग के लिए पतीवोत को अपनी बुद्धी से पहचानना और अधिक आसान हो जाता है जब हमने उसे कोई ऐसा मनुवर में परसुत कर दिया हूँ, जो इसके विसे में उसमें आसायं पैदा करते हैं, यदि मैं आपसे कहूं अकास की और देखिए और आपको एक गुबारा दिखाई देगा, तो आपको गुबारा उस समय की देखने वारे चात्र को सिक्षके बता देता है कि उसी क्या देखना है, अनिता उसे कुछ भी नहीं दिखाई देती है, यदि भी कोई चीज बहां है और काफी साफ दिखाई देती है, और अब तथी को लीजिए, बहुत से इसनाई रोग्यों, जैसे हिस्टीरिया, चिंता दसाएं, मनों गस्तता रोग में हमारी परिकर्पना पूरी उताती, इस प्रकार दमन को खोच कर, पतिखोदों का पता लगा कर, दमित को निर्दिष्ट करके, कारे में सफरता पाना, पतिखोदों को दूर करना, दमन को हटा देना, और अचेतन बस्तु को चेतन बस्तु मे बदर देने सच्मुस संभाव है जब हम यह काम करते हैं तब हमें पता चलता है कि प्रति प्रतियोत को दूर करने के समय रोगी की आत्मा में एक भीसर युद होने रखता है यह उसी मैदान में रव वही दो परत्यों के बीश प्रति आवेश को कायम रखने में यह तन सी प्र प्रक्रत्सक संभास है इनमें से पहले प्रयर भाओं बे पुराने प्रेयर्ग भाओं होते हैं जिन्होंने सुलू में दवन को कायम किया था है दूसरे प्रेयर्ग भाओं है डिल नहीत मांग है जो कुछी समय प्राफ्ड ह ह typ ओंतरा में और जिनseits समय पहले निवनीत प्रश्ण को दुबारा बचार के ये पेस करने में सफर तर्मी है हमने इसमें जो नया काई किया है वह परफम तो यह है कि हमने यह दिख़ा दिया कि पहले बारे समाधान से वह पैदा हुआ है और यह आसा दिखाई कि इस से भिन समाधान से यह स्वास्त फिर फ्राप्त होगा और दूसरे हमने एज़्जत रा दिया है कि जब इन आवे गोसु में अस्विकार किया गया तर तपसे परस्तितियां बहुत बदर चुकी थी उस समय आहम दूर्बर और सैस्वील था और साहिद वार की प्रवत्तियों को अपने लिए खतरनाक मान कर हैसे संकुचित होता था आजवर सबर और अनुभवी हो चुका है और साथ ही चिकट सक्के रूप में एक साहिक उसके पास है हम यह आसा कर सकते हैं कि यह पुनर जीवित द्वंद दमन की अपेक्षा किसी अच्छे परणाम पर पहुंचेगा और जैसा पहले कहा जा चुका कि हिस्टिया चिंता इसनायो रोग और मनोगर्सता रोग में प्राफ्त सफरता से हमारे कथन की सचाई सिद्ध होती है रोग के कुछ अन्य रूपी हैं जिनमें हमारा इलाज कभी सफर नहीं होता यद भी अवस्ताएं एक सी होती हैं उनमें भी सूर में आहम और राग में दुन हुआ ओर फिर दमन हुआ यदा भी इस दुन में और स्थानां तरह इसलायो रोगों के दुन में सित्थान बत्ययफर थे इन के जीवन का वाय स्थान खो जा जा सकता जिसमें दमन हुए हम वही विधी अपनाते हैं वही आस्वासन देने को त्यार हैं रोगी को ये बतला कर कि वह क्या चीज हो पेस करते हैं और यहां बी जिस समय दमन हुए थे उसके और आज की के बीज़ का समयांतर दंद का अधिक अच्छा परणाम होने के लिए अनुपूर है और फिर भी हम इसके एक भी पतिवोत को हटाने का या एक भी दमन को दूर करने में सफर नहीं हो सकते यह वोगी जो पैरानोरिया मैला कोलिया उदासी वोग और डैमेनेक्स या फिकॉक्स क बीज़्टों के छिक वोगी होते हैं मन और विल्शिलेशं की एसके गर्सेद्ध होते हैं इसका क्या काराण हो सकता है बुद्धी की कमी इसका कावान नहीं है यह ठीक है कि यृज़ंतर की कुछ मात्रा सुभावता आवस्छा के लिए बरहाजी जवाब डिटाक्टिफ प तरह दूसरे प्रेयर बर्डी सदा अनुपस्थित नहीं होते उधारां के लिए पहरा नोय रोगियों के मुकाबर उधासी रोगी इस बात को बहुत अधिक अनुगों करते हैं कि भी रोगी है और उनके कष्टों का कारां यह रोगी पर इसके कारां उन पर अधिक आसानी से पाता है इस तरह हमारे सामने एक ऐसा कत्य आ जाता है जिसे हम नहीं समझ पाते थे और इसलिए यह प्रश्ण पैदा होता है कि क्या हमने दूसरे सनाई वोगों में सफलता पाने के लिए आवस्टाओं को वास्तों में समझ रिया है जब हम हिस्टीरिया और मनों गस्ता के पर विचार करते हैं तो हमारे सामने सीग एक दूसरा बिल्कुर असंभावित कथ्य आ जाता है कुछ समय राज होने के बाद हम देखते हैं कि इन वोगों का हमारे कती बहुत अजीब व्योवार होता है हमने सच्पुर्श समझाता है कि हमने राज सम्वन्दी प्रयरक पर विचार कर लिया है और अनेक तथा अपने तथा वोगी के बीच की स्थिति वो इतनी अच्छी तरह इस प्रश्ट कर लिया है कि और गरत की वासी के समान संतुरत हो गए है पर अब फिर कोई ऐसी चीज वीच मालूम होती है जो हमारी गरना से भी को छूट गई थी इस नई और अप्रत्यासित बात के खुद बहुत से पहलू और उर्जन है सरसे पहले मैं इसके अधिक आम और सरल गूप आपके सामने पेस करूँ है तो हम देखते हैं कि वोगी में जिसकी मन में अपने को परिसान करने वारे दौनों के समाधान के अलावा कोई वार बात नहीं होन उसे इस प्रिक्ति से समंदित हर बात अपनी निजी मामरों से अधिक महत्कीर लगने लगती है उसके रोग से उसका ध्यान हटाने लगता है तब रोगी के साथ समंद कुछ समाई के लिए बर मदों हो जा यह बिकुर आपकी एक्षा क्या धीन चलने लगता है जहां मौका म बार में बिस्रेशक की राय बहुत अच्छी हो जाती है और ऐसे गुर्य व्यक्ति का सहायक बनने को अपना सौब भाग के समझ दें लगता है लेदी डॉक्तर को रोगी के विस्रिदाओं से मिलने का मौका में परता तो उनसे यह सुनकर उसे संतोस होता है कि है समादर दो परता है वोगी अपने घर पर बिस्रिदा की प्रसंदा करता है और उसमें नए नगों बताता हुआ कभी नहीं तरफ वह तो आपके पीछे पागल हो गया उसे आपका पूरा भरोसा है आपकी कही हुई हर बात उसके लिए इश्वर की बाव है यह बात यह विस्तिदार उस पर वोगी की द्वार की गए अपनी प्रसंदा के मतलब बताई है कि वोगी को मेरे बताई हुए तरीकों से स्वास्तर आपके आसा हो गई है और इस इराज में होने वारी आस्टर नर्थ रहे सोद घाट में और उनके मुप्तिकार प्रभाव के परियाम सब वोगी का बहु अच्छे द्वंग से आगी बाता है वोगी अपने सामने की पेस की अगर सुझाओं को सौचता है राज की आवसे कारियों पर ध्यान देता है आवसे नामगी उसकी पुरानी इसमतियों और साहर चल बड़ी मात्रा में उपलब्द हो जाती है और बिसिले शब को उसके निर परता से सुझार कर लेता है जिन पर बाहरी दुनिया में स्वस्तव्यक्ति इतना गर्मा गर्म पाद रात करते हैं विसले सक्कि इस मदों समन के साथ साद्रोगी की दसा मैरी सामाने सुधार दिखाई देता है जिसकी सब उसे बैक्याने कुष्टी होती है और ऐसी बाहर चस्पी नहीं गरी और वाई अपने को दिये गए इस आदेश की बीच बीच पीच पर इच्छा कर रहा है कि अपने मन में आने वारी प्रतिक बात पर क्या डाले अपने मन में आने वारी अरोशनात पर आक्षेपों ऐसे किसी से ना दबे उसके ब्यावार का अभूप इरा होती यह बात पर किसी से कहना बहीं जाओ इस सब्सुमिरी आ है कि कोई प्रबकॉत प्रतेओध प्रतियुत पैदा हो गया पर क्या बात हो सकती यदि इस स्प्रश्ट किया जा सके तो यह पता चाहिता एकिस करबभई का कावार मोगीमने अन्वार की देवर्षा Two talks औरस कर ना तो डॉक्टर के बिवहार है ना इराज से पैदा होने वाला सम्मन यह अनवार को भावना जिस गूप में पकट होती है और जिस रक्ष पर पहुंचना चाहती है यह सभावता दोनों व्यक्तियों के बीच की सिद्धिकर हालात परने पर होते हैं यही उनमें से एक जवान रखियों और दूसरा अभी जवान नौजवान साहियों तो उनमें प्राक्रत प्रेम की सी धारणा पैदा होती है यह सभाविक रखता है को यह आदमी के साथ प्रेम करने लगे जिनके साथ वह बहुत समय एकांथ रहती है जिसे वह अपनी बहुत गुप्त बातें भी कह सक दोनों व्यक्तियों की बीच की इस इतिती इस कर्तिक कर्पित उधावां से कितनी जितनी अधिक भिन्होंगी उतना कि पताना होगा कि यह ने W firefight यह भी इसी तरह की भावना क्यूं दिखा ने गुपनी कोईा जवावान इस पति गमांबेद से और भीवी वह अपने पर करका ऐसा ना हो सकता हूं वहां उसके साथ गुप्त प्रेम सा मन रखने लगे पर यह बाद फिर भी समझ में आ जाती हैं सच पूछिए तो इस तरह की बात मनों बिसीरेश हो चुकी हैं पर इस इस्तिति में इस्तियां और रखियां बर्याश्चर जनक रहे से प्रकट करती है जनसे यह पता चलता है कि जिगत्सा की समस्चा पर उनका बहुत अजीब हुख है बेसादाया समझती रही है कि प्रेम के अलावा और किसी चीज से उनका राज नहीं होगा और इस राज के आवाम से उन्हें आसा थी कि जो चीज उन्हें अब तक जीवन में नहीं मिल सेगी और आखिर का इस समझने से मिल जाएगी इस आसा से उन्होंने सब विचार पकट करने में आने वारी सारी कट्णाईों को दूर किया और इसलेशन के लिए इतना कश्ट उठाया इतनी बात हम और जोगत हैं और जिन बातों को समझना आंतोर से इतना कठें है उन्हें इतनी आसानी से समझ भी यह था पर इस तरह की स्विकारोपती से हम अवाक रह जाते हैं हमारे सब रसाब किताब बेकार हो जाते हैं कहीं असा तो नहीं कि हमने सारी समस्थ्या के सबसे महतपूर अंस को छोग दिय और सच्मुस यही बड़ी बात है हमें जितना अधिक अन्वर प्राफ्ट हो जाता है हमारी इस नए कारक जिसने सारी समस्या को बदल दिया और हमारी बैक्याने गवनाओं को तुछ बना दिया मुकाबरा करना उतना ही कम संभा हो जाता है सुर में कुछ बार तो आदमी ऐसोर सकता है कि एक आकस्त में घटना के वूपे जो बिसिलेशों के प्रयोचन से असंबन देता है और जिसके पैदा होने का इसके साब कोई सिसरा नहीं जोता एक बादा आ गया है जिस पर आकर बिसिलेशों का इलाज ब्याथ हो गया है पर लिखाई देता है जैसे बुजर्व इस्तियों में सफेदावी बारे लोगों की पती और ऐसे अवसरम पर दी जब हमें बुद्धी से यहीं निश्चर होता है वहां कोई प्रवण नहीं है तब हम आकस्त में घटना का विचार छोग देना पारता है और यहीं मानना परता ह कि वह अपने आप में घटना है जो वोग के सवरूप के साथ सारत जोई हुई है इस परकार जो नया तथ्य मानने को अनिक्षा पूरक मजबूर होना परता है उसे हम इस्तानांतरा कहते हैं इससे हमारा आसर यह है कि भावनाएं डॉक्टर की व्यक्तित पर इस्तानांतर कर जा सकता है हमें यह संदेग की अधिक गुंचा इस मालूम होती है कि भावना पनपाने की इंसारी ततपरता का जन्द एक और जगर होता है कि यह रोगी में पहले ही बन चुकी थी और राज द्रावर प्रस्तित अवसर कर राब उठाकर अपने आपको डॉक्टर की व्यक्त यह रखेल बनने की इक्षा के स्थान पर रावरी पुत्री के रूप में स्विकार की जान की इक्षा पकट हो सकती है यह वागात्मक इक्षा अपने रूप में थोगा परिवतन करके स्थाई और आत्रस आत्मिक मित्रता की इक्षा की रूप के सामने आ सकती है बहुत सी इस्तियां यह समझते हैं कि इस थानांत रंग क्यों ऐसा उधात रूप कैसे दिया जाए और इसको इस तरह कैसे ढाला जाए कि उनके अस्तित कर एक तरह से और चित सिद्ध होने लगे कुछ इस्तियां इसे इसके स्थूर मौलिक प्राया असंबा गूप में पकट करती हैं पर साग गूप में यह सदा एक ही चीज होती है और इसका जन्द उसी सोथ से होता है यह सोचने से पहले कि इस तरह इस नए तत्य को हम कहां जमाएं हम इसका वर्णन्थ होगा विस्तार से करें हैं पुर्स रोग्यों में क्या होता है उनके साथ कम से कम यह असा तो की ही जा सकती है कि जिंगी बेद और रिंगा अकरसर का परसानी करने वारा आंस नहीं होती है पर यहां भी उत्तर बहुत खुष़ वही है जो इस दियों के मां में हो था चिकत्सा के प्रति प्रति वही अन्वाग उसके गुंग का वही कि इतिमान उसके सोहितों क्योद्व उसी तरह अपनानों उससे सम्मानित सब व्यक्तियों से वही एजिया पुर्स और पुर्स के बीच इस्तानांतरण के उदार तस्वरूप अधिक मिलते हैं और सीधे यौन सम्मान बहुत कम मिलते हैं उनकी मात्रा इस बात पर निखा है कि वोगी की व्यक्तियों सम्कामेता दूसरे तरीकों के जिन से गटक निसर्ग बती अपनी अव्यक्ति कर सकती कहां तक अधिन इसके अलाव पुर्स वोग्यों में ही बिसलेशक को इस्तानांतरण का वह वूप अधिक दिखाई देता है ज चाहिए कि स्तानांतरण वोगी में इलाज की सुर्म से मौजूद होता है और कुछ समय तक और विसलेश और कारिका सब्चेट को बरत प्रेरप होता है तब तक यह दिखाई नहीं देता और इसकी बिसले में परिसान होने के आवश्यक्ता नहीं होता है जब तक इसका पर वियोदी मांसिक अवस्तान बीच में आ गई है और उन्होंने एक राज की पती उसके रुप को बदर दियो बदम तो जब अनुराग में आकर साओ इतना प्रवल हो गया है उसका जन्य यौन एक्षा से होने के चिन इतने सपष्ट दीखने रगे हैं इससे अपने वियो कोन भावनाएं अनुराग कोन भावनाओं के साथ और उसकी आरमें दिखाई दी जब दोने खट्टी हो जाते हैं तब भावना की उस अभावता का बहुत अच्छा उदाना करसुद करते हैं जो दूसरे मरेश्चों के साथ हमारे अधितर घरश्ट समन्नों की नियामक होती इसलिए भावना भावना का बैसा ही लगाओ सोचिक करते हैं जैसे अनुराग को भावना का इसमें कोई संदेह नहीं हो सकता कि बिचले शब भियोदी भावनाओं को इस ना दरग करना उच्छे थी क्यूंकि इलाज की स्तितिती में उनके पैड़ा होने का कोई पर्याप वेवातमक इस्थाना तरह को इस diwormus में मानने कि अवशक्ता से घनात्मक या अनवातु मुँण इस्थानांध की विशचेंगर हमारे इसी तरह की विचार की कुष्टी होती है इस्तानान्तर कहां से पैदा होता है। इस से हमारे सामने कौन सी कट नया आ जाती हैं। हम उने कैसे हल कर सकते हैं और अनते में हम इसे क्या लाब उठा सकते हैं। इन प्रश्टों का ठीक ठीक ढंग से उत्तर विसिलेशों की बिधी का टैक्निकल विखान देकर ही किया जा सकता है। यहां तो मैं इसका संकेत मात्र कर सकता हूं। यह तो प्रश्ट ही पैदा नहीं होता कि हम अपने इस्थानांतर के प्रभाव के बस में होकर होकर रोगी जो कुछ कराना चाहता है उसे करने जगे। उन्हें लापरवाई से ठुकरा देना मुख्ता हो और रोष्ट से ठुकरा देना और भी बड़ी मुख्ता है। भोगी को यह जत्रा कर स्तानांतरण को दूर्ड किया जा सकता है कि उसकी भावना के वर्तमान इस्थिति में नहीं पैदा हूए है और वह असल मैं चिकट सक्किये व्यक्तित्त से संब्थित नहीं रखती पर किसी ऐसी चीज को फिर जिंदा पैदा कर रहे हैं जो बहुत प्यारे उसके साथ होती है इस तरह हम उसकी फुन्रावती को पूर इसमरा में बदलने के लिए कहते हैं तब इस ताना तरह चायवाई अनवाग को था या बिरोट को जो रिजाज के लिए सबसे वहा खत्रा बन गया था अब उसका सरवोतर उपकरां बन जाता है औ और आप इस असंभावत घटना से लगी आगात से विए बुरा असर करा होगा उससे दूर करने के लिए कुछ सब्द कहना चाहते हैं आखिरकार हमें यह यह नहीं भूरना चाहिए यह रोगी के जिस रोग का बिस्रसम करने के जिम्मेदारी हमने उठाई है पर कोई अंतिम हूप में तयार पूर्ण वस्तु नहीं पर जीवेद वस्तु की सारे सारे समय बह रही है और अपना परिवर्धन जारी रखते है पर जियों की इराज वोगी पर असर डारने रखता है तियों है प्रतीत होता है इसके बाद वोग की सारी उत्पात अक्ता एक दिसा में यम लेर और चाल की बीच वारी यह था स्तर की से की जाती है जिसमें नए उत्रकर निर्मा और तर्ने के ब्यास में बद्दी होती जो ही इस ताना अंतर इस उप में आ जाता है तो है वोगों के पूर्विस्वरा का बिसेश्वा गौण पर जाता है तब यह कहना गलत नहीं है कि अब हम पुराने रोग का सामना नहीं कर रहे हैं बर यह एक नए पैदा हुए और वो पांतर इसनारी रोग का सामना कर रहे हैं जो पहले बारे रोग के इस्थान में आ गया है पुराने रोग का यह नया संस्क्रा अपने सुर्ण होने के समय से हमारी नजर में हमें इसे पैदा होते और बाते लेखते हैं और इससे इस कारण विसेश रूप से परिचे थे क्यूंकि इसमें हम स्वयम ही केर्णर है रोगी के सब रक्षों का पहले वाला अर्थ खत्म हो गया है और उन्होंने एक नया अर्थ अपना लिया है जो इस्थानान तरण के साथ उनके संबंध में नहीं थे अत्वा से बे रक्षों से रह गए हैं जो इस तरह नए अर्थ के अन्पूर बन सकते थे इस तरह नए करतेम रूप से उत्पन इस नायू रोख पर विजय इराज से पहले मौजूद रोख को दूर करने अर्था चिकित्सा कार्य को पूरा करने के साथ ही होती है जो व्यक् अंधिर्थ के खट जाने पर भी डैसा ही बना रहता है इस्थानांतरा का हिष्टीर्य चिंता हिष्टीर्य और मनोगर्सता वोग के राज में बहुत महातुकौर और बिल्कुर केंद्ई महात रह और इसलिए इनको इसनायू वोग समूर में इखटा रखना उचित ही है जि उने रक्षों के रूप में अपने बाहर निकरने का एक रास्ता बना लिया है फिर कभी संदेल नहीं हो सकता और उसे उनके रागात्मक स्वरुप के बारे में इससे बवर किसी प्रमार की आवश्यक्ता नहीं होगी हम यह कह सकते हैं कि हमारा यह विस्वास इस्थानांतरां क कि घटना का मूर्यांकन करने से अंतिम रूप से और सुनिश्चित रूप से सिद्ध हो जाता है कि रक्षों कर दिया है कि बेवराग की इस्थानापन परितुष्टी हैं पर अब हमें इलाज के प्रक्रम के बारे में अपने पहले बारे गतिकी और धारं को सही करना होगा और नई खोज के साथ इसका मेल बिठाना होगा जब रोगी को प्रतिवोधों के साथ जो हमने विस्दिलेशन द्वारा उसमें पता लगाए हैं प्रक्रत द्वन्द में जूजना परता है तब उसे स्वास्त राप की ओर रेज जाने बारे हमारे सोचे हुए निश्चे की और धकेटने के लिए एक परबर नोड़क यह धकेटनेवाले बल की आवश्कता होती है अनुथा हो सकता है कि वह पिछले पर नाम की पुन्राबति करने का ही फैसरा कर ले और जो चीज उठार कर चेतना में आगर उठकर चेतना में आगर उती उसे फिर दमन आगर में सटर नहीं होगा ऐसे कार्व की सिद्धी के लिए ना तो यह काफी ब्ल प्रवल है और ना काफी मुट्ड कि चिकट्सक के साथ उनके सम्बन से और सिर्फ इस सम्बन से ही मिर्धार्थ होगा जहां तक उसका इस्थानांत्रा धनात्मक है वहां तक ये चिकटसक को अधिकार युक्त करता है अपने आपको उसकी खोज़ों और ऋसके विचारों में सुर्दा के उप में बदर लेता है इसतर है करेका इस्थानांटरा या रिरात मगिस्थानांटरा ना हो तो चिकथसक और इसकी युक्तियों की और रोगी कान भी नहीं देगा सद्धा अपने जन्र का इत्यास तोराती है यह प्रेम से पैदा होती है और सुरू में इसे किनी दलीरों की आवश्चकता नहीं होती बहुत बाद में यह दलीरों की ओर ध्यान देती है पर उन पर आरोश नात्मक विशार तभी करती है जब ये किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा फेस की गई हो जो प्रीर है इस सहारे के ना होने पर रोगी के लिए दलीरों का कोई महात्रण नहीं होता इसलिए मनुश्य की बुद्धी पर धी वहीं तक असर डाला जा सकता है प्रभाव परने में भी वकावट बनेगी आरंबन आच्छादन में दूसरे व्यक्तियों के प्रतिवार को बिकीर्ण करने की छमता निसंदेर सब प्राकत रोगों में मौझूद मानी जा सकती है तथाकति इस नायू वोगों की इस्थानांतरं की प्रवत्ति एक ब्यापक बिजेस्ता का अपबाद रूप से होने वाला तीबर रूप मात है इतने महात्र के और व्यापक मानवी चर्च गुर्ण को कभी ना देखा गया होता उसका उप्योग ना किया गया होता तो यह बड़ी बिच्चत बात होती और इसे सचमुष देखा गया है बर्वहीम ने बवर सही और स्पष्ट विचार द्वारा सम्मोहन सम्मंदी ब्यक्ति गूपों का सिध्धान इसी उपपत्ती पर ख़वा किया कि सब मनुष कम या अधिक मात्रा में आदेश के वसीवूत हो जाते हैं बे आदेश वस्ष होते हैं जिसे उसने आदेश वस्थिता कहा था वह इस्थानांतरां की परती कराबा और कुछ नहीं है पर इसे बहुत तंग दायरे में रखने पर यह बात सच है कि व्रवात्मक्त इसके चेत्र के बीतर नहीं आता पर बरनहीम यह कभी नहीं बता सका कि क्किलत वास्तों में क्या है या roaring कैसे पैदा होते हैं उसके यह एक स्याम सिद्द्र तथय था और उससके पैदा होने की वायं कोई भी अछान नहीं कर सकता था वह यह नहीं पहचान पाया कि आदेश से वस्ता यौन वत्ती पर वाग के कारी करने पर बिरभा है और हमें यह सुईकार करना पड़ता है कि हमने अपनी विदियों से सम्मोहन का त्याग करके इस्थाना तरां के रूप में आदेश को फिर खोज रिया है पर मैं जरावुक कर आपको सूत्र पकरने का मौका देता हूँ मैं देख रहा हूँ कि आपकी विचावों में एक आक्षे इतिनी प्रवर्ता से घूंग रहा है यदि उसे प्रकट ना किया गया तो ध्यान के इंडित करने की आपकी सारी सक्ती चीन देगा अब इस वकार अंत में आपने एमान दिया कि आप भी समोह को की तरह समोह को की तरह आदेश की सहायता लेते हैं हम तो सारे समय यही समझते रहे हैं पर फिर गुजरे हुए अनुभवों की द्वारा इन सब चक्करदार वास्तों का अच्छेतन सामगरी को खोजने भी पर्यासों का निर्वचन करने और उने फिर अनुभवादित करने और समय मेहनत और धन का इतना भारी खर्च करने का क्या राव जब अन्त में असीर कारेकारी साधन आदेश की हैं आप लक्षों के ब्योद्र सीधे आदेश ही क्यों नहीं देते जैसा कि दूसरे रोग कहते हैं जो इमानदारी से अपने आपको सम्मोहग बताते हैं और इसके आतिर्ट यदि आप यह कहते हैं कि इन चक्करदार वास्तो के द्वारा आपने अनेक महत्पूर खोजें की हैं जो सीधे आदेश में छिपी रहती हैं तो उनकी प्रमार्व एक्ता की कुष्टी कौन करेगा क्या बेबी आदेश का अर्थात अना भी प्रेट आदेश का पर नाम नहीं है क्या आप लोगी पर इस दिसा मेरी मन्चार प पूरा हो गया है इसी अग्री बार से आप देखेंगे मैं आपकी आपती का उत्तर दे सकूंगा आज मुझे एक बात खत्म करनी है जो मैंने सुरू की थी मैंने इस्तानांतरां की कारां के जड़िये आपके सामने यह व्याख्या करने का वाइदा किया था कि स्वरती संबन थी इस नायू भोगों में हमारे चिकत्सा की प्रियत में सफर क्यों नहीं होते यह व्याख्या मैं फोर से सब्दों में कर सकता हूं और आप देखेंगे कि कितनी सवर्ता से पहेरी हल हो जाती है और हर चीज कैसे एक दूसर के साथ सम्मद्ध हो जाती है अनुभाव से पता प्रभाव से नहीं इसलिए चिकत्सक का उन पर प्रभाव नहीं कर सकता हूं चिकत्सक जो कुछ कहता है उससे भी उदासी इन रहते हैं उन पर कोई छाप नहीं परती है और इसलिए इराज का प्रक्रम जो दूसरी बातों के अर्थात रोग जनक द्वन्ध के पुनुद ज वास्तराब के प्रयत्म की हैं जिनसे रोगात्मक परणाम पैदा हुए हम इसे बदरने के कुछ नहीं कर सकते हैं इन रोगियों की रोग परिक्षा क्याधार पर हमने कहा था उनने राग से आलंबनों का आच्छादन अवसित्याग दिया होगा और आलंबन राग को आहम र करने की कोसिस के समय उनका जो बेवार दिखाई देता है उससे इस संदेर की पुष्टी होती है बेकुरिस्थान आंदरवन नहीं पैदा करते बड़की इसलिए हम उन तक नहीं पहुंच सकती और उनके राज नहीं कर सकते हैं थैंक यू वरी मच पॉर लिस्निंग वर लिस